हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, चाहे आप सर्विंग सोल्जर हों या रिटायर्ड पेंशनर हों, आप सभी को एक जानकारी ज़रूर होनी चाहिए जो आपके DSP ACCOUNT से लेकर है। देखिए, कौन-कौन से Bank ये सुविधाएं देते हैं, क्या-क्या सुविधाएं देते हैं, आज मैं कंपैरिजन चार्ट लेके आया हूं एक तो आपके सामने, और दूसरा DSP ACCOUNT के क्या-क्या फ़ायदे हैं। जब तक आप सर्विंग सोल्जर्स हैं तब क्या फ़ायदे हैं, जब आप रिटायर्ड हो जाते हैं तो क्या सुविधाओं में अंतर आता है, रिटायरमेंट के समय आप क्या करें ताकि आपके 30 लाख रुपए जो हैं बच सकें। देखिए, ऐसी बहुत सारी जानकारियां हैं जो हम जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अब हम चलते हैं सीधा एसबीआई की साइट पर। देखिए, हम यहाँ पर आ चुके हैं S B I dot C O dot in, जो ऑफिशियल वेबसाइट है एस बी आई की। आप देख सकते हैं salary accounts under defence salary package. देखिए, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, सभी के लिए हमें थोड़ा नीचे चलना है। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन मिलेंगे, benefits to serving personnel and benefits to pensioner veterans. तो देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि जो सर्विस पर्सनल्स हैं उनके लिए क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, फिर हम देखेंगे जो पेंशनर्स हैं उनको क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, फिर लास्ट में हम कंपेयर करेंगे कि किस Bank जो है, कौन सा Bank हमें क्या-क्या बेनिफिट दे रहा है, उनका आपस में कंपेयर करके हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले चलते हैं बेनिफिट्स टू सर्विंग पर्सनल। तो आप यहाँ देख सकते हैं zero balance account and free unlimited transactions across ATMs of any bank. आप किसी भी एटीएम के, Bank के एटीएम से जाकर कितने भी ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, जीरो बैलेंस अकाउंट, और आपका जो ट्रांजैक्शन का कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर सेकंड और थर्ड पॉइंट। देखिए, सेकंड पॉइंट है पीएआई को लेकर, personal accident insurance death cover, जो कॉम्प्लीमेंट्री है up to 50 lakh to all ranks, यानी आप किसी भी रैंक में हैं, अगर आपकी पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस है तो आपका देखिए जो कवर होता है इसमें आपको 50 लाख रुपए का जो है यहाँ पर इंश्योरेंस कवर दिया जाता है। यहाँ पर कंडीशन जो है वो आपको पता होनी चाहिए क्या है। उसके बाद में कॉम्प्लीमेंट्री एयर एक्सीडेंट इंश्योरेंस, इसमें क्या कंडीशन है, 1 करोड़ का कवर मिलता है इसमें ऑल रैंक्स को। जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस का मतलब है कि जब आपने सिविल फ्लाइट से वो टिकट बुक किया है, वो आपने अपने इसी कार्ड से या इसी अकाउंट के थ्रू वो पेमेंट किया होना चाहिए। और जो देखिए आपका देखते हैं पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस जो है, जो 50 लाख है, ये देखिए बिना किसी टर्म्स कंडीशंस के यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है। Complimentary personal accident permanent total disability, अगर देखिए एक्सीडेंट में डेथ नहीं होती है लेकिन टोटल डिसेबिलिटी हो जाती है तो देखिए यहाँ पर 50 लाख का सभी रैंक को, कोई चाहे ऑफिसर हो जवान हो, सभी के लिए 50 लाख का यहाँ पर एक्सीडेंट कवर दिया जाता है। Complimentary personal accident permanent and partial disabilities, तो देखिए अप टू 50 लैक्स, देखिए जितनी डिसेबिलिटी होगी उस आधार पर यह है 50 लाख जो यहाँ पर मैक्सिमम है, उससे कम होता चला जाएगा जितनी कम डिसेबिलिटी यहाँ पर होगी। Express credit, home loans, car loans, education loans, ये जो है सस्ते रेट पर आपको मिल जाएंगे। 100% वेवर ऑफ प्रोसेसिंग फीस, देखिए जब आप लोन लेते हैं, कोई भी होम लोन हो, काम कार लोन हो, एक्सप्रेस क्रेडिट लोन हो, तो आपको क्या करना होता है, देखिए आपको वहाँ पर प्रोसेसिंग फीस देनी होती है। यहाँ पर आपको DSP ACCOUNT पर 0% प्रोसेसिंग फीस है, यानी जो भी आपको प्रोसेसिंग फीस कटेगी वो आपका वेव ऑफ हो जाएगा। Up to 25% off on annual locker unit, अगर आपके अकाउंट में लॉकर है, आप लॉकर का यूज़ करते हैं, तो देखिए आपका जो रेंट है एनुअल उसमें 25% की आपको छूट मिलेगी। Avail of auto sweep to create E M O D S multi option deposits, यानी आपका एक तरह से एफ डी अकाउंट खुल जाता है। अगर आपके अकाउंट में कुछ लिमिटेड जैसे 25,000 से ज़्यादा अगर बैलेंस है तो वो ऑटोमेटिकली जो है चला जाता है डिपॉजिट फॉर्म में, एफ डी फॉर्म में, ऑटो स्वीप के जरिए। Demat and online trading account जो है वो फैसिलिटी मिल जाती है आपको। Free issuance of draft, multi city cheque books, SMS alerts, ये सब जो है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि एसएमएस अलर्ट इन सब करने के लिए आपको जो एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटीज़, अगर आपकी मंथली सैलरी 30,000 रुपीज़ है तो आप 60,000 रुपीज़ जो हैं 2 महीने की सैलरी पहले ही ले सकते हैं यहाँ पर। S B I rewards, S B I debit cards, YONO by S B I, regular offers आते रहते हैं। उसके बाद में एडिशनल रुपीज़ 10 लाख डेथ, देखिए ये एक स्पेशल है, एडिशनल में है 10 लाख का डेथ कवर। अगर आपकी डेथ जो है टेररिस्ट या नक्सलाइट्स या फॉरेन एनिमी के दौरान उनसे लड़ते हुए या उनसे मुठभेड़ में हो जाती है तो आपको 10 लाख रुपए का जो एडिशनल कवर मिलेगा। देखिए जानकारी आपको अपने पास नहीं रखनी है, आपको अपनी फैमिली को भी इनके बारे में जो है जागरूक करना है, क्योंकि इन केस कभी ऐसी दुर्घटना घट जाए, भगवान ना करे, तो देखिए आपकी फैमिली को उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। Express credit loan up to 5 lakhs for SBI loan accounts for death in case against anti national activities terrorist, यानी यहाँ पर जो है लोन जो है कवर अप टू 5 लैक्स जो है वो यहाँ पर आपको दिया जाएगा। आप नोट्स यहाँ पे देख सकते हैं, नोट 1 एंड नोट 2, ये भी आपके काम की चीज़ें हैं। इन केस मंथली सैलरी, देखिए यदि 3 महीने तक आपके अकाउंट में मंथली सैलरी क्रेडिट नहीं होती है तो देखिए जो आपकी डीएसपी फैसिलिटीज़ हैं वो देखिए विड्रॉ कर ली जाएंगी और आपका अकाउंट जो है एक नॉर्मल सेविंग अकाउंट रह जाएगा। तो ये तो जानकारी थी जो सर्विंग सोल्जर्स हैं। अब चलते हैं हम यहाँ पर जो पेंशनर्स हैं उनके लिए क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो देखिए zero account balance, free unlimited transactions, वो देखिए एक्स सर्विसमैन के लिए भी हैं। अब बात करते हैं personal accident insurance death cover जो है वो देखिए यहाँ पर 30 लाख का है और सभी रैंक्स के लिए है, यानी 30 लाख का आपको ये इंश्योरेंस है जो आपको मिलता है पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर। ये आपको आपकी फैमिली को सबको ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि जानकारी के अभाव में ये जो फैसिलिटीज़ हैं जो आपको मिल रही हैं उसका बेनिफिट जो है सर्विंग सोल्जर या पेंशनर्स नहीं ले पाता है, क्योंकि वो अपने आप तो वीडियो सुन लेता है लेकिन अपनी फैमिली को इसके बारे में अवेयर नहीं करता है। Home loan, car loan, education loans जो हैं अट्रैक्टिव रेट पर मिलते हैं। जो प्रोसेसिंग फीस होती है यहाँ भी वो माफ़ होती है। जो लोकल रेंट है वो भी 25% यहाँ पर बेनिफिट होता है। जो आपको बताया कि ऑटो स्वीप है जो 25,000 से ज़्यादा एक्स्ट्रा बैलेंस हो जाता है अकाउंट में, वो एफडी के रूप में आपके अकाउंट में जमा हो जाता है और उस पर आपको एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिलता है। डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट फैसिलिटी मिलती है आपको यहाँ पर। एसएमएस फैसिलिटी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। For issuance of draft multicity cheque, SMS alerts ये होते हैं, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। आपके एसबीआई रिवार्ड्स में रिवार्ड पॉइंट मिलते हैं जो भी आप ट्रांजैक्शंस करते हैं। And host of regular offers on debit cards and YONO by SBI. SBI में जो भी योनो है या डेबिट कार्ड्स हैं वहाँ पर आपको कंटिन्यूस ऑफर आते रहते हैं। तो ये सारी जानकारी थी कि आपको एसबीआई के जो भी सर्विंग सोल्जर्स हैं और जो रिटायर्ड पेंशनर्स हैं उनको क्या-क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं। अब हम बताते हैं कि अगर आप रिटायर्ड हो रहे हैं तो आपको अपने अकाउंट में क्या चेंज कराना है, उसके ऊपर एक एडवाइजरी भी आई थी, आप सभी को पता होगा। अब देखते हैं एडवाइजरी और फिर करते हैं उस पर आगे चर्चा। देखिए ये थी वो advisory awareness on DSP account benefit. देखिए यहाँ पर बताया गया था कि अज्ञानता के चलते, कम अवेयरनेस के चलते जो रिटायर्ड सोल्जर्स होते हैं वो अपना अकाउंट जो DSP ACCOUNT होता है सर्विंग वाला, उसको पेंशन अकाउंट में कन्वर्ट नहीं कराते हैं। आपने अपना अकाउंट तो करा लिया, भाई हम रिटायर हो रहे हैं हमारा अकाउंट रहने दो, लेकिन जो आपका DSP ACCOUNT पहले सर्विंग था उसको आपको DSP ACCOUNT पेंशन में कन्वर्ट कराना है, तभी आपको जो बेनिफिट्स हैं, जो 30 लाख का आपका पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर है या जो भी बेनिफिट्स यहाँ आपको बताए गए हैं वो आपको तभी मिलेंगे जब आप रिटायर्ड होते समय Bank में जाके एक एप्लीकेशन देंगे और बताएंगे कि हम जो पेंशन जा रहे हैं हमारा अकाउंट जो है डीएसपी पेंशन अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए, क्योंकि उनका जो है अलग से कोड होता है। तो जब वो कोड जो है ट्रांसफर हो जाएगा डीएसपी पेंशन अकाउंट में तभी आपको उन सब चीज़ों का बेनिफिट मिलेगा। अब हम देखते हैं कंपेयर कि कौन-कौन से Bank हैं जो आपको ये फैसिलिटीज़ देते हैं और क्या-क्या फैसिलिटीज़ देते हैं, किसका कितना इंश्योरेंस कवर है, क्या उसमें वेव ऑफ होता है, सारी बातें जानेंगे यहाँ पर। अब उस चार्ट में चलते हैं।
देखिए यहाँ पर ये कंपैरेटिव मैट्रिक्स है, facilities provided to DSP account holders by banks with effect MOU till date. यानी देखिए एमओयू जो है आर्मी, एयरफोर्स, नेवी का बैंकों के साथ एमओयू हो रखा है, यानी आपको ये सुविधाएं दी जाएंगी इतने टाइम पीरियड के लिए। तो देखिए अगर हम बात करें पर्सनल कवर डेथ, तो अगर एसबीआई की बात करें जो 2024 तक का एमओयू है अभी तक, यहाँ पर 50 लाख रुपए दिए जाते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया अगर टेररिस्ट एक्टिविटी में आपकी डेथ हो जाती है तो देखिए 50 लाख से एक्स्ट्रा 10 लाख रुपए और दिए जाते हैं। पीएनबी की बात करें तो 30 लाख रुपए है यहाँ पर, Bank ऑफ बड़ौदा 50 लाख प्लस अगर आपकी जो है 20 लाख जो है ऑफ ड्यूटी, यदि ऑन ड्यूटी मरते हैं तो 50 लाख, अगर ऑफ ड्यूटी आपकी डेथ होती है तो 40 लाख रुपए यहाँ पर दिए जाते हैं पर्सनल कवर के रूप में, डेथ के रूप में। येस Bank 30 lakh, H D F C 45 lakhs, I C I C I 50 lakhs, I D B I 25 lakhs and 5 lakhs extra मिलते हैं जो डेबिट कार्ड होता है उसके लिए। एक्सिस Bank पर 46 लैक्स, बंधन Bank 30 और कोटक महिंद्रा Bank 30। आप देख सकते हैं टोटल डिसेबिलिटी पे भी यहाँ पर 50 लैक्स एसबीआई है, यानी 30 लाख से लेके 50 लाख तक आपको जो बेनिफिट्स ये हैं दिए जाते हैं। एप्लीकेबिलिटी फॉर पेंशनर्स, देखिए यहाँ पर जो है यस, यहाँ पर एसबीआई जो है आपको रिटायरमेंट के बाद भी ये फैसिलिटी देता है, ये सारे बैंक्स देते हैं। एक दो Bank इसमें ऐसा है टिल 70 ईयर्स, यानी ये जो Bank है ये आपको केवल 70 साल तक जो एचडीएफसी है ये फैसिलिटी देता है, उसके बाद ये फैसिलिटी नहीं देता है। अगर हम बात करें यहाँ पर एडिशनल ऑन कवर, तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको कितने लाख का क्या मिलता है आप सारा यहाँ देख सकते हैं। एयर एक्सीडेंट कवर जो है 1 करोड़ रुपए एसबीआई देता है, 1 करोड़ 1 करोड़, यानी जितना भी आप जाएंगे यहाँ पर 1 करोड़ रुपए सब आपको दे रहे हैं। अगर हम बात करें I D, I D B I bank में तो देखिए 75 लैक्स प्लस 25 लैक्स, यानी कुल मिला के ये भी 1 करोड़ हो जाता है। पी ए आई डेथ इंश्योरेंस, तो जो ये एजुकेशन, एजुकेशन बेनिफिट्स बात करें हम, असिस्टेंस जो girls and child benefits to 5 lakhs up to 25 years of age till graduations, यानी ये जो अगर ऐसी डेथ हो जाती है तो यहाँ पर असिस्टेंस दिया जाता है आपकी फैमिली को। तो देखिए जो गर्ल चाइल्ड है उसको 5 लाख रुपए तक की सहायता दी जाती है उसकी एजुकेशन के लिए। और सभी देखिए कुछ 1 लाख देते हैं, कुछ 2 लाख देते हैं, यानी सभी के पास ये अवेलेबल है। ये डाटा पूरा चार्ट आप मेरे टेलीग्राम चैनल nainschool से प्राप्त कर सकते हैं। वेवर जो है सभी देखिए जो प्रोसेसिंग फीस होती है उसमें वेव ऑफ करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सभी बैंकों का जो है डाटा यहाँ पर दिया गया है। और ओवरड्राफ्ट फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर अवेलेबल है। अदर फैसिलिटीज़ में demand locker, use of ATM, credit card, cheque books, ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं सभी बैंक्स प्रोवाइड कराते हैं। तो आप खुद टेलीग्राम चैनल से ये पीडीएफ ले सकते हैं ताकि आप खुद कंपेयर कर सकें कि आपको जो अपना अकाउंट है वो किस Bank में रखना है, ताकि आपकी फैमिली को आपके बाद में या आप जब तक जीवित हैं आपको भी जो बेनिफिट्स मिल रहे हैं वो मैक्सिमम मिल सकें। ये थी आज की जानकारी। अगर आपको पसंद आई तो देखिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। और आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप अपनी फैमिली को इसके बारे में ज़रूर जागरूक करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।